हलो फ्रेंड्स वेल्किम टो दे यूपीसी करिकुलम चैनल आज है 18 सेप्टेंबर तो आज हम डसकस करेंगे दाहिंदू के इंपोर्टेंट आर्टिकल्स को जो की पब्लिश हुए हैं और इस 10 मिनट की वीडियो में हम एक इंपोर्टेंट टॉपिक कवर करेंगे और उसके ब कौन कौन सी कंटरीज है जिन्होंने यह गरूप मिलके बनाया है और कितनी कंटरी ने इस गरूप को जोईन किया है तो कि छी स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो बिना टाइम वेिस्ट किये हुए 9 से 10 सप्टेंबर टक G20 की समिट चली थी हम सभी को पता है इस सेमिट के दोरान बहुत सारे एग्रिमेंट्स को साइन किया गया है और इसी में एक नया गरुप बनाया गया है वो गरुप है ग्लोबल बायो फियूल आलाइन्स और इस गरुप के फांडिंग मेंबर हैं इंडिया यूएस ब्राजील ये तीन मेंबर ने कि आखिर क्या क्या कॉंसेप्ट है इस Global Biofuel Alliance में तो चलिए अपनी न्यूज आर्टिकल की तरफ तो आर्टिकल हमारा है कि What is driving the Global Biofuel Alliance Global Biofuel Alliance क्या है क्यों बनाया जा रहा है और इसका क्या फाइदा है तो चलिए हम देखते हैं जैसे कि आप लोग जानते हैं आज के टाइम हम लोग कितना Fossil Fuels का यूज कर रहे हैं और इस Fossil Fuels की वज़े से बहुत सारा Pollution हो रहा है और यह Fossil Fuels क्या है वो हैं जैसे पेट्रोलियम, कोईला इन सब का यूज हम लोग कर रहे हैं इसकी वज़े से बहुत सारा Pollution होता है दुनिया भर की Countries अब फोकस कर रही है कि Pollution को कैसे कंट्रोल किया जाए तो इस Pollution को कंट्रोल करने के लिए हमें Fossil Fuels का यूज कम करना होगा और अगर हम Fossil Fuels का यूज कम कर देंगे तो फिर हम कैसे Drive करेंगे Cars को कैसे चलेंगे तो इसके लिए हमें एक Alternative चाहिए तो Alternative है Biofuels तो जो Biofuels है इसको हम लोग Crops की Help से बनाते हैं तो चलिए जानते हैं कि आखिर Biofuels क्या है तो International Energy Agency के बताने के हिसाब से उनके कहना है कि जो Biofuels है वो एक Liquid Fuel है जैसे Petrol होता है वैसे ही Liquid Fuel है लेकिन जो Crops से बनाया जाएगा यानि कि जो Biofuels है वो Crops से बनाया जाएगा जिससे कोई भी Pollution नहीं होगा तो चलिए हम अपने Notes के जरिए बात कर लेते हैं कि आखिर Biofuels क्या होते हैं और उसके Other जो Characteristics हैं वो क्या है कोई भी HydroCarbon Fuel जो की एक Organic Matter की हेप से Produce किया जाए कुछ महीनों में या फिर एक Short Period of Time में तो उसे हम Biofuels कहते हैं तो सवाल ये है कि Biofuels का Use हम कहां पर कर सकते हैं तो इसका जवाब है कि Diesel की जगे पर हम Biofuels का Use कर सकते हैं पैट्रोल की जगे पर पैट्रोल का Use कर सकते हैं बलकि जो भी Biofuels हैं पैट्रोल, डीजल, वगेरा जितने भी हर जगे पर हम Fossil Fuels की जगे पर बायो फ्यूल का यूज़ कर सकते हैं और बायो फ्यूल का हम electricity में भी produce करने में भी यूज़ कर सकते हैं to use, generate heat and electricity अब बात करते हैं कि आखिर क्या main reason है shift करने का तो पहला point है rising price of oil और emission of greenhouse gases from the fossil fuels fossil fuels से बहुत ज़्यादा greenhouse emission हो रहा है और जो prices है वो भी increase हो रहा है बायो फ्यूल के, sorry, fossil fuels के और जो बायो फ्यूल है वो benefit है क्यूंकि उससे agriculture crops की help से बनाया जा रहा है और उससे pollution भी नहीं हो रहा है अब बात करते हैं कि different categories की बायो फ्यूल की तो पहली category है first generation biofuels यह बनाया जाते हैं food sources की help से जैसे vegetable, oil, starch, sugar और जो animal fat होता है उसकी help से जो first generation biofuels होते हैं उनमें होता है जैसे की bio diesel, bio gas, bio ethers या फिर bio alcohols जो इसका process होता है conversion का वो बहुत easy है लेकिन जो use है food resources का production में create करने के लिए वो imbalance कर सकता है food economy में यानि कि अगर हम food का use biofuels में भी करेंगे तो उसके लिए food resources कम पर सकते है human beings के लिए ये एक point है second generation biofuels की बात करते हैं तो ये है non food पहला वाला जो biofuels था वो food से जरीए था लेकिन ये वाला non food है non food crop से करेंगे और इसमें जो होंगे stem, husk, wood, chips and fruit skins यानि कि waste के जरीए हम इसको बनाएंगे जो second generation है इसके जो examples होंगे उसमें आजाएगा cellulose, ethanol और biodiesel जो इसका process है conversion का उसको use करके हम बना सकते हैं fuels को और ये हमारे food को effect नहीं करेगा यानि जो food economy है उसे भी effect नहीं करेगा इसका जो process है वो थोड़ा सा quite complicated है, the production is quite complicated लेकिन इसमें food economy पे कोई भी effect नहीं पड़ेगा आगे बात करते हैं तो इसमें ये भी बताया गया है कि जो first generation वाला था उसमें हम food का use कर रहते राइट और food के जरिए हमारा जो waste था यानि कि जो food था वो use हो रहा था लेकिन उसमें जो pollution है वो zero हो रहा था लेकिन उससे compare करें तो pollution होगा वो as compared to the first generation इसमें होगा यानि कि इसमें थोड़ा सा emit करेगा green house gases को less emit greenhouse gases as compared to the first generation biofuels third generation biofuels की बात करें तो ये produced होगा micro organism like algae जो algae होता है उससे produce किया जाएगा और जो example है butanol जो micro organism होते हैं algae वो grow होते हैं land पे और water पे जोकी unstable होते है food production के लिए और जो इसका disadvantage है वो है fertilizer used in the production of such crops lead to environmental pollution इसका use से क्या होता है environmental pollution हो सकता है and this is the last fourth generation biofuels इसके production में हम use करेंगे fuels का crops का carbon होता है और इसमें biomass harvest होता है ये crops convert होती है fuel में second generation technique से इस fuel को consider किया जाता है carbon negative as the air production pulls out carbon from the environment ये carbon को बाहर फेकता है pulls out so यहां पे हमारा complete होता है so thank you so much guys for watching my video मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में अगर आपकी कोई query है तो आप प्लीज कमेंट बॉक्स में लिखिए कर दो आपकी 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 क